Hello what's up guys, welcome back to my YouTube channel. मेरे चैनल YUVI ART पर आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको इस टाइप की डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे कि न्यू वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। So without any time wasting video को शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ हम टू डी लाइन बनाएँगे। तो मैं इसकी टू डी लाइन बना लेता हूँ। पहले मैं बाहरी एरिया की इसकी लाइन बनाऊंगा। ये लाइन हमने ड्रॉ कर ली है। अब इसको इसके ऊपर फिट कर देते हैं।
लाइन हमारी कंप्लीट हो चुकी है। इतना काम हो जाने के बाद इसका हम ऑफसेट कर देंगे ढाई एम एम का। ऑफसेट करने के बाद यहाँ बीच में ये जो डांड दिख रहे हैं इनकी लाइंस को हम ड्रॉ करेंगे। इस वाले डांड की लाइन हम यहीं से शुरू करेंगे, तो इसी का हम कॉपी पेस्ट कर लेंगे, एडिट करके यहाँ से इसे कट कर लेंगे। और यहाँ पर ये डबल हो चुके हैं, इसको डिलीट कर देंगे और इस वाली लाइन को राइट प्रेस करके move vector to new layer में ले चलेंगे। और इस लेयर में ये वाली लाइंस हो चुकी हैं और वेक्टर लेयर टू में हम बीच के डांट की लाइन को बना के चलेंगे। इसी लाइन के साथ टच करके मैं इस लाइन को ड्रॉ कर देता हूँ और यहाँ पर इसके सेंटर पॉइंट के साथ मिला के चलेंगे। इस लाइन को इसके साथ ज्वाइन कर लेंगे। सेम इसी तरीके से एक और लाइन हम ड्रॉ कर देंगे, यहाँ इसके साथ ज्वाइन करा देंगे। एडिट करके मैं इसे एडजस्ट कर लेता हूँ। इसको भी इसी तरीके से हम एडजस्ट कर लेंगे। बस थोड़ा मैचिंग का हम ध्यान रख के चलेंगे। एक एक करके मैं सभी को बना लेता हूँ।
सारी लाइंस को हमने ड्रॉ कर लिया है। अब यहाँ पर ये लाइंस और रह गई हैं, इसके लिए मैं अलग लेयर ले लेता हूँ। इनको हम सिंगल लाइन से बना के चलेंगे। फटाफट से मैं इन लाइंस को भी ड्रॉ कर देता हूँ। इन लाइंस को हम थोड़ा एक्स्ट्रा लेके चलेंगे, क्योंकि जब एक्सट्रूड टूल में इसको बनाते हैं तो वहाँ प्रॉब्लम आ जाती है, इसलिए हम इसको पहले ही एक्स्ट्रा लेके चलेंगे।
एक साइड की लाइंस कंप्लीट हो चुकी हैं। इसी तरीके से दूसरी साइड की लाइंस को भी हम कंप्लीट करेंगे।
लाइंस हमारी कंप्लीट हो चुकी है। और इसके बाद हम इसकी थ्री बनाएंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हम रेजुलेशन को हाई करेंगे, मॉडल पर जाकर एडजस्ट रेजुलेशन और इसे फुल कर देंगे। अब यहाँ पर ये डिज़ाइन है वो इसके गड्ढे में है, मतलब सब्सट्रैक्ट टाइप में बनी हुई है। तो उसके लिए हम पहले प्लेन मटेरियल लेंगे जो डायरेक्ट 10 mm का लेके चलेंगे। उसके लिए पत्थर से बाहर एक लाइन ड्रॉ करेंगे इस तरीके से और इसमें 10 mm का हम मटेरियल भर देंगे। शेप एडिटर टूल को ओपन करेंगे और 10 mm का हम यहाँ पर मटेरियल भर देंगे। यहाँ पर ये बिल्कुल जीरो रहेगा, तो हम फिर से इसी लेयर में आएंगे और इसको जीरो इनसाइड वेक्टर से जीरो कर देंगे इस तरीके से।
अब इतना हो जाने के बाद यहाँ पर इसमें ये एक स्टेप दिख रहा है किन्नौर का, इसको बनाने के लिए इसी में हम इस लाइन को सेलेक्ट करेंगे और इसकी टोटल हाइट 10 mm है, तो इसे हम 5 mm के अंदर बनाएंगे। इसके लिए अलग लेयर लेनी पड़ेगी। अलग लेयर लेके एक लाइन ड्रॉ करेंगे इस तरीके से और इसकी हाइट हम 5 mm भर देंगे और इसे अप्लाई कर देंगे। इस लाइन को हम डिलीट कर सकते हैं और इस वाली लाइन से इसको जीरो कर देंगे। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे स्टेप बन चुका है। अब इसकी हाइट थोड़ी कम है तो इसको हम बढ़ा देंगे और बढ़ाकर इसे 8 mm कर देंगे। इस तरीके से यहाँ पर 2 mm का स्टेप बन चुका है। अब हम अंदर वाली डिजाइन को बनाएंगे। उसके लिए हम एक और लेयर ले लेंगे। सेकंड वेक्टर को हम ओपन कर लेंगे और इसे ट्यूरल शिफ्ट टूल से बनाएंगे। तो यहाँ पर मैं कट कर लेता हूँ इसको और यहाँ पर भी हम कट कर लेंगे। यहाँ पर हम राउंड वाला क्रॉस सेक्शन बना लेंगे और एक जेड हाइट हम बना लेंगे इस तरीके से और इसकी हाइट हम फिक्स कर देंगे 10 mm, चौड़ाई हम इसकी 20 mm रखेंगे और इसी को हम कंट्रोल के साथ कॉपी करेंगे और एडिट करके यहाँ पॉइंट बनाएंगे, इस पॉइंट को डिलीट करेंगे और आर्क बना के इसे डाउन कर देंगे। तो यहाँ पर दो हमारे पास जेड हाइट रेडी हो चुकी है। तो इन दोनों लाइंस को हम सेलेक्ट कर लेंगे। क्रॉस सेक्शन हम ये वाला लेंगे और जेड हाइट इसकी प्लेन रखेंगे, जिसमें हम 5 mm हाइट में इसे बना के चलेंगे। तो यहाँ 5 mm हाइट हमने भर दी, इसे लॉक कर दिया, अप्लाई कर देंगे। अब इनको हम अलग लेयर में बना के चलेंगे। डाउन हम इसे बाद में कर लेंगे, फिलहाल सभी को हम बना लेते हैं। इसको भी इसी लेयर में बना लेंगे। अब इनको हम अलग लेयर में बनाएंगे। अब ये बन चुकी है। अब इसमें थोड़ा उतार चढ़ाव देना है, तो उसके लिए हम जहाँ जहाँ भी प्रॉब्लम है उस वाली लेयर को ओपन कर लेंगे। यहाँ पर इनको थोड़ा डाउन करना पड़ेगा, उसके लिए हम कर्व टूल को ओपन करेंगे। इसकी स्ट्रेंथ को हम एक कर देंगे और रेडियस अपनी ज़रूरत के हिसाब से रखेंगे। यहाँ इसको हम इस तरीके से डाउन कर देंगे। इसको भी हम सेम इसी तरीके से।
इस वाली लेयर को हमने सही कर लिया है, इस वाली लेयर को भी ठीक कर लेंगे। सभी को हमने ठीक कर लिया है। इसकी हम सिंगल लेयर बना देंगे। फालतू लेयर्स को हम ऑफ कर लेते हैं और जिन लेयर्स में ये डांड बने हुए हैं उन लेयर्स को ऑन करेंगे और मर्ज विजिबल रिलीफ लेयर्स कर देंगे। तो यहाँ पर सिंगल लेयर बन चुकी है। अब इन तीनों लेयर्स को हम नीचे डाल देंगे क्योंकि ये लेयर्स अभी हमारे कोई काम नहीं आएंगी। अब इस वाले की हाइट हमने पाँच एम एम रखी है। यहाँ जो ये प्लेन एरिया था उसकी हमने दस एम एम हाइट रखी थी और स्टेप हमने दो का दिया था, यानी कि इसकी नीचे वाली डिजाइन है इसको हमने आठ एम एम रखा है। तो इसकी हाइट हम थोड़ी बढ़ा देंगे। उससे पहले यहाँ थोड़ी नोक निकल रही है तो इसको हम स्मूथ टूल में बिहेवियर इसका लोअर ओनली रखेंगे, स्ट्रेंथ हम इसकी दस एम एम कर लेंगे और इसे थोड़ा इस तरीके से घिस देंगे तो ये कून खत्म हो जाएगी। अब इसे हम कुकी कटर टूल से उठाएंगे और इसकी हाइट को हम आठ एम एम कर देंगे। तो यहाँ पर पाँच एम एम इसकी ऑलरेडी हाइट है, तीन एम एम की हम इसमें स्टार्ट हाइट दे देंगे और इसे पेस्ट कर देंगे। तो इसकी हाइट इस वाली हाइट के बराबर हो चुकी है। अब यहाँ पर हम नीचे वाली डिजाइन को भी बनाएंगे, उसके लिए हम अलग लेयर ले लेते हैं और इस वाली लेयर को अपन ऑन कर लेंगे। तो इसको बनाने के लिए यहाँ पर पहले हम इसके डांड की मोटाई पता करेंगे, तो उसके लिए इंच टेप वाले टूल को ओपन करेंगे और यहाँ से यहाँ तक की इसकी लंबाई करीब तीन एम एम आ रही है। तो यहाँ पर राउंड वाला क्रॉस सेक्शन रहेगा, उसमें हम तीन एम एम की चौड़ाई रख के चलेंगे। तो एक आर्क हम बना लेते हैं। इसकी हाइट हमने आठ एम एम रखी है, तो इसकी हाइट हम चार एम एम रख के चलेंगे। तीन एम एम की इसकी चौड़ाई हो जाएगी, हाइट हम इसकी चार एम एम रख लेंगे और इसे लॉक कर देंगे। क्रॉस सेक्शन हमारा रेडी हो चुका है, लेकिन इसमें जब हम नीचे वाली डिजाइन को बनाएंगे तो वो प्रॉपर नहीं बन पाएगी। तो इसमें हम थोड़ी स्टार्ट हाइट लेके चलेंगे। तो उसके लिए हम इसकी हाइट को तीन का आधा कर देते हैं या फिर इसकी दो एम एम हाइट कर देते हैं और दो एम एम की हाइट का एक बॉक्स क्रिएट करेंगे। इसकी चौड़ाई हम तीन एम एम रखेंगे, हाइट इसकी दो एम एम रखेंगे और एडिट करके इन लाइंस को हम डिलीट कर देंगे आर प्रेस करके।
और इसके साथ ज्वाइन करा देंगे। अब इसकी हाइट हम चेक कर लेंगे, चार एम एम इसकी हाइट हो चुकी है, चौड़ाई तीन एम एम हो चुकी है। अब यहाँ पर हमने सिंगल लाइंस इसलिए ड्रॉ की है क्योंकि हम इसे एक्सट्रूड टूल के अंदर बना के चलेंगे और एक्सट्रूड टूल सिंगल लाइन पर वर्क करता है। तो एक्स्ट्रा लेयर हमने ले ली है, इसको हम वेक्टर लेयर वन में डाल देंगे और इन दोनों वेक्टर्स को ऑफ कर लेंगे। अब हमारे सामने सिर्फ ये लाइनें शो हो रही हैं। अब यहाँ पर एक्सट्रूड टूल को ओपन करेंगे और इन लाइंस को सेलेक्ट कर लेंगे। सारी लाइन सेलेक्ट हो जाने के बाद यहाँ पर इसको सेलेक्ट किया और यूज एज सेंटर लाइन कर देंगे और इसको मर्ज हाई कर देंगे। अब यहाँ पर हम क्रॉस सेक्शन सेलेक्ट करेंगे, तो उसके लिए स्टार्ट प्रोफाइल है, इस पर इसको सेलेक्ट कर देंगे। अभी यहाँ पर इसकी थ्री डी शो नहीं हो रही है तो हम इसको सही कर देंगे, तो यहाँ पर हमें इसकी थ्री डी दिख जाएगी। तो सारी चीज़ें यहाँ पर बन चुकी हैं। अब इसको हम अप्लाई कर देंगे और साइड व्यू करके हम इसको चेक कर लेंगे ठीक बन गई या नहीं। तो कुछ इस तरीके से ये डिज़ाइन हमारी बन चुकी है। अब हम सभी की हाइट को चेक कर लेंगे। इसकी हाइट हमने 10 mm रखी थी और इसके बाद हमने 2 mm का स्टेप दिया था, तो इस वाले एरिया की हाइट हमने 8 mm रखी थी, जो कि यहाँ पे 8 mm शो हो रहा है। उसके बाद हमने इसको बनाया था जो कि इस लेयर में है, इसकी हाइट भी हमने 8 mm रखी थी इस वाली लेयर के जितनी। और इसके बाद हमने इन सबको बनाया है तो इससे इसकी हाइट आधी कर दी, यानी कि इसकी हाइट 8 mm है तो इसकी हमने 4 mm कर दी इस तरीके से। अब सभी को हम मर्ज कर लेंगे और सिंगल लेयर बना लेंगे। डिजाइन हमारे पास रेडी हो चुकी है। अब ये डिजाइन रेडी हो जाने के बाद यही सेम चीज हमें यहाँ चाहिए, तो इसी को हम कॉपी करके यहाँ लगा देंगे। तो उसके लिए क्या करना रहेगा, इस लाइन को हम सेलेक्ट करेंगे, आउटलाइन को, और इसे कुकी कटर के साथ उठा लेंगे। तो इसको और इस लाइन को सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल के साथ हम एक इसकी कॉपी बना लेंगे और इसको हम फिर से पेस्ट करा देंगे। और इस वाली डिजाइन के लिए हम अलग लेयर ले लेंगे और नीचे की डिजाइन के जैसे इसको एडजस्ट कर देंगे। ऐसे करके हम जितनी भी पत्ती बनाना चाहें वो बना सकते हैं। और इसको भी हम पेस्ट कर देते हैं।
पेस्ट करने के बाद यहाँ पे हमें ये डिज़ाइन शो नहीं हो रही, तो इस वाली लाइन को हम सेलेक्ट करेंगे और इस वाली लेयर में आके इसे जीरो कर देंगे, तो ये डिज़ाइन हमें दिखने लग जाएगी। तो इस तरीके से हम जितनी भी इस पत्ती की कॉपी करना चाहे कर सकते हैं। अब यहाँ पर एक चीज़ हम देखेंगे कि ये जो सरफेस है ये प्लेन नहीं है, बिल्कुल थोड़ा खुरदरा है। तो इस तरीके से हम इसे अगर बनाना चाहें तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर हम बिटमैप लेयर को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा क्रिएट रिलीफ लेयर, इसको हम ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पर ये ऑटोमेटिक डिजाइन क्रिएट कर दिए और इसकी हाइट कुछ ज़्यादा आ रही है तो इसको अपन 2 mm कर लेंगे और अप्लाई कर देंगे। इसके बाद ये अलग से लेयर बन चुकी है, इसको हम इसके ऊपर ऐड पोजीशन पे रखेंगे। तो इसको हम स्मूथ करेंगे पहले, तो इसको हम 100% कर देंगे और चेक करेंगे कि यहाँ पर ये ठीक बन रहा है या नहीं। उसी के जैसा बन चुका है, इसको हम अप्लाई कर देंगे और फिर से एक बार और इसे अप्लाई कर देंगे। इसके बाद इसे कैंसिल कर देंगे। अब यहाँ पर ये खुरदरा सरफेस आ चुका है। अब ये चीज़ हमें इन पत्तियों के ऊपर नहीं चाहिए, तो इन लाइंस को हम सेलेक्ट करेंगे और अंदर से इस एरिया को हटा देंगे। तो यहाँ पर ये डिज़ाइन हमारे पास क्लियर रह चुकी है और ये सरफेस यहाँ पर खुरदरा आ चुका है। तो इस तरीके से इस डिज़ाइन को बनाया जाता है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लेना जिससे कि न्यू वीडियो के अपडेट्स मिलते रहे। मिलते हैं ऐसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।